मनसागर धाम ढिंगसरा में होली पर्व पर लगेगा मेला, सभी तैयारियां हुई पूरी, पुलिस ने भी बैरिकेड लगाए। गांव ढिंगसरा के मनसागर धाम में होली पर्व पर लगने वाले मेले को लेकर रविवार को सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। पुलिस ने भी बैरिकेड लगाए हैं। मंदिर पुजारी दिनेश ने रविवार को जानकारी देते हुए बताया कि गांव ढिंगसरा में होली पर्व पर सात मार्च को विशाल मेले का आयोजन होगा। वहीं छह मार्च से भी यहां पूजा अर्चना शुरू हो जाएगी, जिसके चलते मंदिर कमेटी प्रधान भंवर सिंह की देखरेख में सभी तैयारियां रविवार को ही पूरी कर ली गई हैं। पुलिस ने भी इस मेले के चलते रविवार को तैयारियां शुरू कर बैरिकेड लगाने शुरू कर दिए हैं। इस मेले में काफ़ी दूर दराज से श्रद्धालुओं की हजारों की तादाद में भीड़ उमड़ती है, जहां दिल्ली, पंजाब, हरियाणा सहित अनेक राज्यों से श्रद्धालु यहां पूजा अर्चना करने पहुंचते हैं और मन्नतें मांगते हैं, जिसके चलते सभी तैयारियां रविवार को यहां पूरी कर ली गई हैं। गांव ढिंगसरा की श्री योगेश्वर कृष्ण गौशाला में श्रीमद् गो भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का हुआ समापन। गांव ढिंगसरा की श्री योगेश्वर कृष्ण गौशाला में श्रीमद् गो भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का रविवार को भंडारे व हवन यज्ञ के साथ समापन हुआ। इस दौरान कथावाचक लाडली किशोरी वृंदावन ने सात दिन तक संगीतमयी कथा का वाचन किया। कथा समापन पर रविवार को श्रद्धालु मधुर भजनों पर झूमने को मजबूर हो गए। लाडली किशोरी ने कहा कि गौ कथा गंगा में गोते लगाने से मन पवित्र होता है, मन से विचारों में पवित्रता आती है, विचार पवित्र बनने पर ही समाज के वसुधैव कुटुंब की भावना आती है। उन्होंने कहा कि मानव हित के लिए हमें मनुष्य जीवन मिला है, जिसमें हमें हर जीव के लिए हितकारी कार्य करते हुए पुण्य का भागी बनना चाहिए। जरूरतमंद व बीमार के लिए दवाई दिलवाना व आर्थिक मदद करना सबसे बड़ा दान है। इसलिए गौ माता की सेवा के साथ बीमार पशु अथवा मनुष्य के लिए एकजुटता के साथ आगे आकर निस्वार्थ भाव से कार्य करें। उन्होंने बताया कि गौ सेवा ही उत्तम सेवा है, इससे पुण्य मनुष्य के पाप कट जाते हैं और मनुष्य पुण्य का भागी बनता है। इस दौरान गौशाला में भंडारे का आयोजन भी किया गया। इस अवसर पर गौशाला प्रधान रिसाल सिंह, सरपंच सुभाष मूंड, उप प्रधान मांगेराम, सचिव अमर सिंह तरड़, कोषाध्यक्ष कैप्टन अजय पाल, चेनू सिंह, भागाराम, छबीलदास, सतपाल, राम सिंह, राम प्रताप, देवीलाल सहित अनेक श्रद्धालु मौजूद रहे।